नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। मैं रंजीत पांडे आपके लिए आज वीडियो लेकर आया हूं क्वेश्चंस का, जो कि railway SSC previous years questions हैं। general knowledge साइंस से रिलेटेड ये क्वेश्चन मेनली एग्जाम में हमेशा पूछे जाते हैं। तो आज हम ये 50 क्वेश्चन जो पढ़ने वाले हैं, सीधे-सीधे आपको आपकी कंप्यूटर की स्क्रीन पर आपके एग्जाम में ज़रूर दिखेंगे। तो वीडियो पूरा देखिए और चेक करिए कितने क्वेश्चन आप बना पाते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को नोटिफिकेशन पर ऑल पर सेट कर दीजिएगा, जिससे हर दिन के वीडियोस की टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन आपको मिल सके। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना मत भूलिएगा और अपने ग्रुप में शेयर ज़रूर करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला प्रश्न ये रहा आपके सामने। क्वेश्चन नंबर वन आपसे क्या पूछा गया है, कंप्यूटर के संदर्भ में वेट वेयर क्या होता है? कंप्यूटर के संदर्भ में वेट वेयर क्या होता है? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा, कंप्यूटर के संदर्भ में वेट वेयर शब्द ह्यूमन ब्रेन यानी कि मानव मस्तिष्क के समान होता है। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से एक किलोबाइट के तुल्य क्या है? इनमें से कौन एक किलोबाइट के बराबर होगा? तो सही उत्तर हो जाएगा 1024 बाइट एक किलोबाइट के बराबर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, प्रोसेस्ड डेटा को किस रूप में जाना जाता है? प्रोसेस्ड डेटा को किस रूप में जाना जाता है? तो प्रोसेस्ड डेटा जो होता है वो इंफॉर्मेशन यानी कि जानकारी के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक टीबी कितने के बराबर, एक टीबी के बराबर कितने जीबी होती है? यानी कि एक टेराबाइट के बराबर कितने गीगाबाइट? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा एक टेराबाइट के बराबर कितने गीगाबाइट, तो 1024 गीगाबाइट मिलकर एक टेराबाइट बनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, बिट्स का एक समूह किसका बनता है? एक बिट्स, बिट्स का एक समूह, यहाँ पर group of four bits form a, चार बिट का एक समूह किससे बनता है? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, तो बिट्स का एक समूह जो चार बिट का एक समूह जो है ये निबल से मिलकर बनता है। ऑप्शन नंबर ए प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने, वैक्यूम ट्यूब को कंप्यूटर की कौन सी पीढ़ी द्वारा इस्तेमाल किया गया था? वैक्यूम ट्यूब को कंप्यूटर की कौन सी पीढ़ी के द्वारा इस्तेमाल किया गया था? तो यहाँ पर राइट आंसर है वैक्यूम ट्यूब जो है कंप्यूटर की पहली पीढ़ी में इस्तेमाल होते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शहर में भारत का पहला डाकघर एटीएम खोला गया है? कौन से शहर में भारत का पहला डाकघर एटीएम खोला गया है? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा चेन्नई शहर में भारत का पहला डाकघर एटीएम खोला गया है। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर का जनक किसे माना जाता है? कंप्यूटर का जनक किसे माना जाता है? तो चार्ल्स बेबेज कंप्यूटर के जनक माने जाते हैं। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित तत्वों में से किसका सबसे कम गलनांक है? इन चार ऑप्शन में से किसका सबसे कम गलनांक है? तो राइट आंसर हो जाएगा सबसे गलनांक कम जो है ऑप्शन नंबर ऑक्सीजन यहाँ पर हो जाएगा। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुपर कंप्यूटर की एक श्रृंखला है, इनमें से कौन जिसे पुणे भारत में centre for development of advance computing CDAC के द्वारा बनाया और असेंबल किया गया? इन चार सुपर कंप्यूटर में से कौन वह शाखा है, श्रृंखला है जिसे पुणे भारत में centre for development of advance computer CDAC के द्वारा बनाया गया है? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा option number B Param. Param super computer की जो श्रृंखला है सी डेक पुणे के द्वारा बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गणना यानी कि कंप्यूटर करने के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? तो कंप्यूटिंग गणना करने के जनक के रूप में ऑप्शन नंबर सही उत्तर हो जाएगा चार्ल्स बेबेज। राइट आंसर है option number C Charles Babbage computing के जनक माने जाते हैं। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, कंप्यूटर माउस का आविष्कार किसने किया था? कंप्यूटर माउस का आविष्कार किसने किया था? तो राइट आंसर है डगलस एंजेलबर्ट ने कंप्यूटर माउस का आविष्कार किया था। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरिथो अरिथमोन अरिथमोमीटर का आविष्कार किसके द्वारा किया गया है? अरिथमोमीटर अरिथमोमीटर का आविष्कार किसके द्वारा किया गया है? तो चार्ल्स जेवियर थॉमस के द्वारा। ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। अरिथमोमीटर का आविष्कार चार्ल्स जेवियर थॉमस के द्वारा किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कैच में से वर्ड को हटाते ही मुख्य मेमोरी को अद्यतन करने की विधि क्या कहलाती है? कैच में से वर्ड को हटाते ही मुख्य मेमोरी को अद्यतन करने की विधि किस नाम से जानी जाती है? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा, इसे हम राइट बैक के नाम से जानते हैं। ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गति भेद को समायोजित करने के लिए प्रयुक्त बफर को क्या कहते हैं? गति भेद को समायोजित करने के लिए प्रयुक्त बफर को क्या कहते हैं? तो ऑप्शन नंबर इसे कैश मेमोरी कहते हैं। Option number B right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सूचना प्रौद्योगिकी में एसोसिएटिव मेमोरी को क्या कहते हैं? सूचना प्रौद्योगिकी में एसोसिएटिव मेमोरी को क्या कहते हैं? तो option number C content addressable memory, option number C प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। सूचना प्रौद्योगिकी में एसोसिएटिव मेमोरी को कंटेंट एड्रेसेबल मेमोरी के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर प्रोसेसिंग में किसके पूल से प्रक्रमों को चुनता है और उन्हें क्रियान्वित करने के लिए मेमोरी में लोड करता है? तो कंप्यूटर प्रोसेसिंग करने के लिए option number B job scheduler से, कंप्यूटर जो है प्रोसेसिंग करने में जॉब शेड्यूलर पूल से प्रक्रमों को चुनता है और उसे क्रियान्वित करने के लिए मेमोरी में लोड करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैश मेमोरी किस सिद्धांत पर काम करती है? कैश मेमोरी किस सिद्धांत पर काम करती है? तो ऑप्शन नंबर रेफरेंस की स्थिति के सिद्धांत पर कैश मेमोरी काम करती है। राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसमें जो भी फाइल फोल्डर एक्सेस किया जाता है उसे मार्क करते हुए पूरे फाइल सिस्टम से गुजरना पड़ता है? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा ये जो है गार्बेज कलेक्शन। गार्बेज कलेक्शन जो होता है उसमें जो भी फाइल फोल्डर एक्सेस किया जाता है उसे मार्क करते हुए पूरे फाइल सिस्टम से गुजरना पड़ता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर है A garbage collection. Next question देख लेते हैं, पेज फॉल्ट कब आता है? पेज फॉल्ट कब आता है? तो ऑप्शन नंबर जब प्रोग्राम ऐसे पेज में पहुंचता है जो उस समय मुख्य मेमोरी में ना हो तब पेज फॉल्ट आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक बिट डाटा के संग्रह के लिए किस सर्किट का प्रयोग होता है? एक बिट डाटा संग्रह के लिए किस सर्किट का प्रयोग होता है? तो ऑप्शन नंबर फ्लिप फ्लॉप, एक बिट डाटा के संग्रह के लिए फ्लिप फ्लॉप सर्किट का प्रयोग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कर्नेल मेमोरी के आवंटन की एक नीति को क्या कहते हैं? कर्नेल मेमोरी के आवंटन की एक नीति को हम क्या कहते हैं? तो इसे स्लैब आवंटन कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैश मेमोरी किन के बीच की क्रिया करती है? कैश मेमोरी किन के बीच क्रिया करती है? तो सीपीयू और रैम के बीच में कैश मेमोरी क्रिया करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक ऐसे प्रकार का कंप्यूटर डाटा स्टोरेज जो सिस्टम की सामान्य गति को बढ़ाने के लिए अक्सर इस्तेमाल किए जाने वाले प्रोग्राम निर्देशों को स्टोर करता है उसे हम क्या कहते हैं? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऐसा कंप्यूटर डाटा स्टोरेज जो कंप्यूटर की सिस्टम की सामान्य गति को बढ़ाने के लिए अक्सर इस्तेमाल किया जाता है, option number C random access memory है, सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी कंप्यूटर की अस्थायी मेमोरी है? तो कंप्यूटर की अस्थायी memory random access memory RAM है, सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिस्टम पर एक से अधिक प्रक्रिया साथ साथ चलाने को क्या कहा जाता है? सिस्टम पर एक से अधिक प्रक्रिया साथ साथ चलाने को क्या कहते हैं? तो ऑप्शन नंबर इसे हम मल्टी प्रोसेसिंग कहते हैं, बी ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन electrically erasable programmable read only memory का उदाहरण है? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा electrically erasable programmable read only memory का उदाहरण ऑप्शन नंबर फ्लैश मेमोरी है, सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक सिस्टम के फंक्शन को दूसरे सिस्टम पर नकल करने के लिए क्या कहेंगे आप? तो एक सिस्टम के फंक्शन को दूसरे सिस्टम पर नकल करने के लिए जो शब्द यूज होगा उसे हम इम्यूलेटर कहेंगे। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, इलेक्ट्रॉनिक्स में आईसी का फुल फॉर्म क्या होता है? इलेक्ट्रॉनिक्स में आईसी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो इंटीग्रेटेड सर्किट, राइट आंसर हो जाएगा। इलेक्ट्रॉनिक्स में आईसी का फुल फॉर्म होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीपीयू में इनमें से क्या होता है? सीपीयू में इनमें से क्या होता है? ऑप्शन आपके सामने है। तो सीपीयू में जो है अरिथमेटिक लॉजिकल यूनिट, रजिस्टर तथा कंट्रोल यूनिट होता है। ऑप्शन नंबर ए प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सीपीयू शेड्यूलर को किस नाम से जाना जाता है? सीपीयू शेड्यूलर को और किस नाम से जाना जाता है? तो option number short term scheduler के नाम से सीपीयू शेड्यूलर को जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निरंतर प्रक्रिया, निरंतर सक्रिय सिस्टम प्रोग्राम प्रोसेस को क्या कहते हैं? निरंतर सक्रिय सिस्टम प्रोग्राम प्रोसेस को क्या कहते हैं? तो इसे हम डीमोस कहते हैं, डीमोन्स कहते हैं। राइट आंसर है इस प्रश्न के लिए डीमोन्स कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? यहाँ पर आपके सामने चार कथन हैं, इनमें से कौन सा कथन सही है आपको बताना है। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए सही कथन है ऑप्शन नंबर एक, प्राइमरी की कैंडिडेट भी है, की भी होती है। एक primary key is also candidate key. Option number B यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा, एक प्राइमरी की जो है कैंडिडेट की भी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, कंप्यूटर की मेमोरी अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट और इनपुट आउटपुट डिवाइस को बताता है कि किसी कार्यक्रम के इंस्ट्रक्शन को कैसे प्रतिक्रिया देना है। तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा कौन होगा जो कंप्यूटर को यह सब करने के लिए बताता है? तो option number control unit computer को बताता है कि अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट और इनपुट आउटपुट डिवाइस जो है किस प्रकार कार्यक्रम के इंस्ट्रक्शन को फॉलो करे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, कंप्यूटर सिस्टम में अधिक पूर्ण स्कीमों के अभाव में मदों को संरक्षित करने के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग करते हैं? तो कंप्यूटर सिस्टम में अधिक पूर्ण स्कीमों के अभाव में मदों को संरक्षित करने के लिए हम प्रयोग करते हैं पासवर्ड का। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसे कंप्यूटर के मस्तिष्क के नाम से भी जाना जाता है? तो कंप्यूटर के मस्तिष्क के नाम से हम सीपीयू को जानते हैं। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा, माफ करिएगा ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। एएलयू कंप्यूटर के किसका हिस्सा है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो एएलयू कंप्यूटर के प्रोसेसर का हिस्सा होता है, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्विफ्ट प्रोग्रामिंग भाषा को किस कंपनी ने विकसित किया है? तो स्विफ्ट प्रोग्रामिंग भाषा को एप्पल कंपनी ने विकसित किया है। ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जेम्स ए गोस्लिंग द्वारा किस प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को विकसित किया गया है? तो जेम्स ए गोस्लिंग द्वारा विकसित किया गया है जावा के लिए। ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक डेटाबेस से डेटा प्राप्त करने के लिए निम्नलिखित में से किस लैंग्वेज का उपयोग किया जाता है? तो एक डेटाबेस से डेटा प्राप्त करने के लिए हम प्रयोग करते हैं एस क्यू एल लैंग्वेज का। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जावा स्क्रिप्ट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का आविष्कार किसने किया था? जावा स्क्रिप्ट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का आविष्कार किसने किया था? तो ऑप्शन नंबर बी ब्रेडन ईख ने। ब्रेडन ईख ने जावा स्क्रिप्ट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का आविष्कार किया था। सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, प्रथम प्रोग्रामिंग भाषा कौन सी थी? प्रथम प्रोग्रामिंग भाषा कौन सी थी? तो फोर्ट्रॉन भाषा प्रथम प्रोग्रामिंग भाषा थी। सही उत्तर हो जाएगा। हैक प्रोग्रामिंग भाषा को किस कंपनी ने विकसित किया था? हैक नाम की प्रोग्रामिंग भाषा को किस कंपनी ने विकसित किया था? तो ऑप्शन नंबर फेसबुक ने हैक प्रोग्रामिंग भाषा को विकसित किया था। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को किसने विकसित किया है? सही उत्तर क्या है? सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को किसने विकसित किया है? तो सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज डेनिस रिची ने विकसित की है। ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डेटा घटनाओं को डालने, उनका उद्यन करने और उन्हें डिलीट करने जैसे काम कौन करता है? तो डेटा घटनाओं को डालने, उनका उद्यन करने, उन्हें डिलीट करने जैसे काम जो है ये डेटा मैनिपुलेशन लैंग्वेज करती है। ऑप्शन नंबर ए प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जानकारी के लिए खोज और प्राप्त जानकारी की कंप्यूटर करने की सुविधा कौन देता है? तो जानकारी के लिए खोज और प्राप्त जानकारी की कंप्यूटिंग करने की सुविधा जो है हमें option number C query language देती है। अगला क्वेश्चन है, वह कंप्यूटर भाषा जो संचरित दस्तावेजों की प्रस्तुति को व्यक्त करती है जैसे सी एस एस और उसे क्या कहते हैं? तो वह कंप्यूटर भाषा जो संचरित दस्तावेजों की प्रस्तुति को व्यक्त, व्यक्त करती है जैसे सी एस एस, उसे हम कहते हैं style sheet language. Option number D प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा C S S style sheet language. Next question देखते हैं, निम्न त्रुटियों में से किसकी कंपाइलर द्वारा पहचान की जाती है? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा कंपाइलर के द्वारा लॉजिकल त्रुटियों की पहचान होती है। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर है। कंप्यूटर के कार्य जैसे अन्य प्रोग्रामों को शुरू करना को नियंत्रित करने के लिए इस्तेमाल की जाने वाली भाषा कौन सी है? तो कंप्यूटर के कार्य जैसे अन्य प्रोग्राम को शुरू करना, इनको नियंत्रित करने के लिए जो भाषा प्रयोग की जाती है वह option number B command language कहलाती है। नेक्स्ट है, डेटा और इनमें से डेटा प्रकार और किसके बीच के रिश्तों को परिभाषित करता है? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा option number data definition language जो होती है, डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज, ये डेटा प्रकार और उसके बीच के रिश्तों को परिभाषित करता है। Define data types and their relationship among them. Option number B प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा।
तो दोस्तों ये थे क्वेश्चन 50। कैसा रहा वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताएं। चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा, जिससे नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। वीडियो को लाइक करना ना भूलें और शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक में। जय हिंद, जय भारत, बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज एक नए वीडियो में, जिसमें हम आपके लिए railway SSC previous years questions general knowledge science के लेकर आए हैं। जय हिंद। आप इस वीडियो को पूरा देखिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, जिससे हर दिन के नोटिफिकेशन आपको मिल सके वीडियो के। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा और ग्रुप में अपने शेयर ज़रूर करिएगा। सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट हैं हर एग्जाम के लिए। अपने ग्रुप्स में शेयर करके और भी दोस्तों को चैनल से ज़रूर जोड़ें। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। सबसे पहला प्रश्न है, भारतीय संविधान की रचना में निम्न में से किसने सर्वाधिक गंभीर प्रभाव छोड़ा? तो भारतीय संविधान की रचना में सबसे गंभीर प्रभाव भारत सरकार अधिनियम 1935 के थ्रू हुआ। ऑप्शन नंबर डी प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जुलाई 1946 में स्थापित संविधान सभा के सदस्यों में निम्नलिखित में से कौन शामिल नहीं था? तो जुलाई 1946 में स्थापित संविधान सभा के सदस्यों में ऑप्शन नंबर महात्मा गांधी जी शामिल नहीं थे। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान सभा गठित करने का आधार क्या था? तो भारतीय संविधान सभा गठित करने का आधार option number cabinet mission plan 1946 सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत की लोकसभा का पहला अध्यक्ष कौन था? तो स्वतंत्र भारत की लोकसभा का पहला अध्यक्ष option number D G V Mavalankar साहब सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार कौन था? तो भारत की संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार सर बी एन राव जी थे। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर है। भारतीय संविधान कब अपनाया गया था? भारतीय संविधान कब अपनाया गया था? तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान अपनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के पहले उप प्रधानमंत्री कौन थे? तो भारत के पहले उप प्रधानमंत्री वल्लभ भाई पटेल जी सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से भारतीय संविधान सभा का अध्यक्ष कौन था? तो भारतीय संविधान सभा के अध्यक्ष ऑप्शन नंबर सही उत्तर हो जाएगा राजेंद्र प्रसाद जी, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी भारतीय संविधान सभा के अध्यक्ष थे। नेक्स्ट है, भारत के पहले राष्ट्रपति के रूप में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का चुनाव कैसे किया गया था? तो भारत के पहले राष्ट्रपति के रूप में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी का चुनाव संविधान सभा द्वारा किया गया था। हमारा राष्ट्रगान पहली बार कब और कहां पर गाया गया था? तो हमारा राष्ट्रगान पहली बार 27 दिसंबर 1911 में कलकत्ता में गाया गया था। राष्ट्रगान पहली बार कब गाया गया था? तो राष्ट्रगान पहली बार, सही उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए, राष्ट्रगान पहली बार कब गाया गया था? क्वेश्चन आपके सामने है, चार ऑप्शन है आपके सामने। तो राष्ट्रगान 27 दिसंबर 1911 को गाया गया था। राइट आंसर है। सार्वजनिक रूप से पहली बार 27 दिसंबर 1911 कलकत्ता अधिवेशन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सत्र में गाया गया था। टैगोर ने इन्हें खुद गाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न, स्वतंत्र भारत में निम्नलिखित में से कौन सी महिला किसी राज्य की पहली राज्यपाल बनी थी? तो स्वतंत्र भारत में कोई महिला पहले राज्य की राज्यपाल, ऑप्शन नंबर सरोजिनी नायडू जी सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान लागू कब हुआ था? तो भारतीय संविधान 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था। ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। भारत में दल रहित लोकतंत्र का प्रस्ताव सबसे पहले किसने रखा था? तो भारत में दल रहित लोकतंत्र का प्रस्ताव सबसे पहले जयप्रकाश नारायण जी ने रखा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने संविधान का हृदय और आत्मा किसे कहा था? तो डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी ने संविधान का हृदय और आत्मा संविधान के उपचारों के अधिकार को कहा था। भारतीय संविधान सभा ने किस वर्ष कामकाज प्रारंभ किया था? तो भारतीय संविधान सभा ने ऑप्शन नंबर 1946 को कामकाज प्रारंभ किया था। राइट आंसर हो जाएगा। संसद के केंद्रीय कक्ष में संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी? तो संसद के केंद्रीय कक्ष में संविधान सभा की पहली बैठक 9 दिसंबर 1946 को हुई थी। सही उत्तर है। भारतीय संविधान का प्रारूपण समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो भारतीय संविधान के प्रारूपण समिति के अध्यक्ष डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी थे। एकात्मक सरकार में समस्त ताकत किसके हाथ में होती है? तो एकात्मक सरकार में समस्त ताकत जो है केंद्रीय सरकार के हाथ में होती है। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर है। संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी थे। भारत में किस प्रकार का लोकतंत्र है? तो भारत में प्रतिनिधियों का लोकतंत्र है। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा देश आधुनिक लोकतंत्र की स्थापना करने वाला पहला देश है? तो आधुनिक लोकतंत्र की स्थापना करने वाला पहला देश अमेरिका है। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। संविधान के उद्घाटन के लिए 26 जनवरी को ही क्यों चुना गया था? तो संविधान के उद्घाटन को 26 जनवरी के लिए ही चुना जाना, क्योंकि कांग्रेस ने 1930 में स्वाधीनता दिवस के रूप में इसी दिन को मनाया था, इसीलिए 26 जनवरी को ही चुना गया। भारत के संविधान का निर्माता किसे माना जाता है? तो भारत के संविधान के निर्माता डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी को माना जाता है। भारतीय संविधान कब अस्तित्व में आया? तो भारतीय संविधान अस्तित्व में 26 जनवरी 1950 को आया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के गणतंत्रीय दल की स्थापना किसने की थी? तो भारत के गणतंत्रीय दल की स्थापना डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी ने की थी। संविधान की मसौदा समिति के समक्ष प्रस्तावना किसके द्वारा प्रस्तुत की गई? तो संविधान की मसौदा समिति के समक्ष प्रस्तावना जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा प्रस्तुत की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान सभा में यह किसने कहा था कि सरकारी नीति के निदेशक सिद्धांत किसी बैंक में दिया उस चेक की तरह है जिसका भुगतान बैंक अपनी सुविधा अनुसार कर सकता है? तो नीति निदेशक सिद्धांतों के लिए यह बात जो है ये कही थी के टी शाह जी ने। ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर हो जाएगा।
भारत में कैबिनेट मिशन किसके लिए भेजा गया था? तो भारत में कैबिनेट मिशन शक्ति के अंतरण के लिए एक संवैधानिक व्यवस्था निश्चित करने के लिए भेजा गया था। भारत की संविधान सभा किसके कहने पर बनाई गई थी? भारत की संविधान सभा जो है कैबिनेट मिशन के कहने पर बनाई गई थी। भारत के संविधान का गठन किसके द्वारा किया गया था? तो भारत के संविधान का गठन जो है संविधान सभा, विधानसभा के द्वारा किया गया था। संविधान सभा ने राष्ट्रगान कब अपनाया था? तो संविधान सभा ने राष्ट्रगान 24 जनवरी 1950 को अपनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम केंद्रीय विधानसभा का गठन कब किया गया? तो प्रथम केंद्रीय विधानसभा 1920 में गठित हुई थी। सही उत्तर हो जाएगा। जिस संविधान सभा द्वारा भारत के संविधान का अधिनियमन किया गया उसके सदस्य कौन थे? तो जिस संविधान सभा के द्वारा भारत के संविधान का अधिनियमन किया गया, ऑप्शन नंबर विभिन्न प्रांतों की विधानसभाओं से द्वारा निर्वाचित सदस्य उसके सदस्य थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजनीतिक स्वतंत्रता का अर्थ क्या होता है? तो राजनीतिक स्वतंत्रता का अर्थ है लोगों की मुक्त राजनीतिक गतिविधियां। अगला क्वेश्चन है, भारत में पूर्ण संप्रभु लोकतांत्रिक गणतंत्र कब बना भारत? तो भारत पूर्ण संप्रभु लोकतांत्रिक गणतंत्र कब बना? सही उत्तर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए, चलिए देख लेते हैं। तो भारत पूर्ण संप्रभु लोकतांत्रिक गणतंत्र 26 जनवरी 1950 को बना। उन्नीस सौ उनचास को संविधान अपनाया गया था। 50 सही उत्तर हो जाएगा 26 जनवरी, 26 जनवरी 1950। यहाँ पर आंसर सही कर लीजिएगा, 26 जनवरी 1950। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन भारतीय संविधान की प्रारूपण समिति के सदस्य नहीं थे? तो भारतीय संविधान की प्रारूपण समिति के सदस्य राजेंद्र प्रसाद जी नहीं थे। निम्नलिखित में से किस अधिनियम में भारत के शासन का क्षेत्रीय विभाजन किया गया? तो भारत के शासन का क्षेत्रीय विभाजन भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अंठावन के द्वारा किया गया था। निम्नलिखित में से किसने 1935 में संविधान सभा का सुझाव सबसे पहले प्रस्तावित किया था? तो संविधान सभा का 1935 में सुझाव सबसे पहले एम एन राय जी ने प्रस्तावित किया था। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस अधिनियम द्वारा केंद्र में द्विशासन प्रणाली शुरू की गई? तो केंद्र में द्विशासन प्रणाली जो है 1935 के अधिनियम के तहत शुरू हुई थी। भारतीय संविधान का प्राधिकारिक स्रोत क्या है? तो भारतीय संविधान का प्राधिकारिक स्रोत भारत के लोग हैं। बंधुत्व का अर्थ क्या होता है? तो संविधान में बंधुत्व का अर्थ भाईचारे की भावना होना है। ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर है। भारत के संविधान का गठन किसके द्वारा किया गया था? तो भारत के संविधान का गठन विधानसभा संविधान सभा के द्वारा किया गया था। निम्नलिखित में से संविधान मसौदा समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो संविधान की मसौदा समिति के अध्यक्ष डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी थे। भारतीय संविधान में कितने भाग हैं? तो भारतीय संविधान में 25 भाग हैं। राइट आंसर हो जाएगा। प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो प्रारूप समिति के अध्यक्ष doctor B R Ambedkar ji थे। किस भारत सरकार अधिनियम के तहत पहली बार विधायिका में कुछ निर्वाचित प्रतिनिधित्व की मंजूरी दी गई थी? तो भारत की विधायिका में भारत सरकार अधिनियम के तहत पहली बार विधायिका में कुछ निर्वाचित प्रतिनिधित्व को मंजूरी दी गई थी। ऑप्शन नंबर भारत सरकार अधिनियम 1909 के तहत।
संविधान सभा का सदस्य इनमें से कौन नहीं था? तो महात्मा गांधी जी संविधान सभा के सदस्य नहीं थे। भारत की संविधान सभा की पहली बैठक की अध्यक्षता किसने की थी? तो भारत की संविधान सभा की पहली बैठक की अध्यक्षता सच्चिदानंद सिन्हा जी ने की थी। भारतीय संविधान के किस भाग में नगर पालिकाओं के बारे में बात हुई है? तो भारतीय संविधान के भाग नौ ए में नगर पालिका के बारे में बात हुई है, सही उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों ये थे पचास क्वेश्चन का प्रैक्टिस टेस्ट वीडियो। कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर लीजिएगा जिससे हर दिन के वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सकें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।